लेकिन किनी न किनी वजों से वो सारे विलुक्त होते चले गए, कुछ अवैद शिकार, शिकारियों के शिकार बन गए, एक भी हमारे देश में चीता नहीं बचा, लेकिन सरकार लगातार कई सालों से प्रयास कर रही थी, कि हम जो हैं वो इन चीतों को वापस से एक बाप फिर से लाएं, चुकि पारिस्थितिकी तंत्र भारत का भी बहुत बहतर है, जैसे कि हम ने कहा कि नामीविया के जो वग्यानिक थे, वो महीनों तक यहां पे आते रहे, जाते रहे, और यहां का जो भूवग्यानिक इस्थिती है, यहां की जो जलवायू है, उनका उनने अध्य किया, और अध्यन करने के बाद ही वो इस नतीजे पर पहुंचे कि इन तमाम चीतों को मद्प्रदेश में जो कुनो नैशनल पार्क है, वहां की जो इस्थिती है, परिस्थिती है, जलवायू है, उसके हिसाब से छोड़ना जादा उचित होगा, तो उसके बाद ही यह फैस किस तरह के जरीए इनको यहां पर लाया गया, और प्रहानमंत्री मोदी आप देख सकते हैं, इनको विशेश जो क्रेट्स थे उनको खोल कर और प्रहानमंत्री ने इनको खुद वहां मुक्त किया, वहां पर अब विचरन कर रहे हैं, जो चीता प्रोजेक्ट है, अगर मैं मैं इसकी बात करूं, यह भी बहुत महत्वम्पूर्ण है, आपके लिए जानना कि किस तरह और फूंध है, आपके लिए जानना कि किस तरह इसम्या शतुद।